जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, KUNDAN ACADEMY HINDI GYAN YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम जिले और संभाग के क्रम में चंबल संभाग को पढ़ा रहे हैं। चंबल संभाग में जैसा कि पता है कि तीन जिले आते हैं, श्योपुर, मुरैना और भिंड जिला आता है। तो दोस्तों, चूँकि पिछली क्लास में हम लोगों ने भिंड जिला को पढ़ लिया है और आज मुरैना पढ़ाने जा रहे हैं। मुरैना यहाँ पास से देखेंगे लोकेशन, और मुरैना जो है तो चंबल संभाग का संभागीय मुख्यालय है। तो मुरैना की सारी विशेषताओं के बारे में हम लोग देखेंगे आगे चल करके। बहुत सारे फैक्ट हैं, बहुत ऐतिहासिक भी है, तो कई चीज़ें यहाँ मिलेंगी आपको देखने के लिए। मुरैना जिला यहाँ देखेंगे तो सबसे पहले देखेंगे मुरैना का क्षेत्रफल है 4989 वर्ग किलोमीटर है। क्या मुरैना का क्षेत्रफल है 4989 वर्ग किलोमीटर है। देखिएगा दोस्तों, मुरैना जो है तो मध्य प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला है। क्यों उत्तरी जिला है दोस्तों? आपको पता ही होगा, सबसे दक्षिणी जिला बुरहानपुर है, सबसे पूर्वी जिला सिंगरौली है और सबसे पश्चिमी जिला अलीराजपुर है। तो सबसे उत्तर और दक्षिण का निर्धारण कैसे होता है? तो दोस्तों आपको पता होगा कि अक्षांश रेखाओं के आधार पर जो है तो इनका सबसे उत्तर, दक्षिण और पूर्व पश्चिम का निर्धारण होता है। ठीक है, तो दोस्तों देखेंगे आगे महत्वपूर्ण फैक्ट हम देखने जा रहे हैं कि इस जिले का नामकरण मोर पक्षी की अधिकता के कारण हुआ है। महत्वपूर्ण है, यहाँ देखेंगे यहाँ के वनों में सर्वाधिक मोर के, मोर पक्षी पाए जाते थे, इस कारण से मुरैना का नाम, मोर पक्षी के कारण इसका नाम मुरैना पड़ा। ठीक दोस्तों, आगे यहाँ पर फैक्ट में बताया भी गया है कि इसका प्राचीन नाम मयूर वन था। क्या यहाँ के वनों में सर्वाधिक मोर के, मोर वृक्ष पाए, मोर के, पक्षी पाए जाते थे, इस कारण से इसको मयूर वन के नाम से भी जाना जाता था और धीरे-धीरे कालांतर में इसका नाम परिवर्तित होकर मुरैना हो गया। आगे देखेंगे दोस्तों, यहाँ एक ऐसी चीज़ हम बताने जा रहे हैं आपको, एक ऐसा फैक्ट बताने जा रहे हैं जिसको सुनकर आपके मुख में पानी भी आ सकता है दोस्तों। तो सुनेंगे, मुरैना की गजक जो ही बहुत प्रसिद्ध है और खाने योग्य बहुत होती है, बड़ी ही स्वादिष्ट होती है। जैसा आपने सुना होगा सतना जिला के रामपुर में खुरचन बहुत प्रसिद्ध है, इसी प्रकार मुरैना की गजक बहुत ही प्रसिद्ध है। तो आगे देखेंगे दोस्तों, मुरैना जो है तो सरसों का और दूध उत्पादक जिला है। सरसों और दूध का उत्पादक जिला है। सरसों और दूध के उत्पादन में अव्वल जिला माना जाता है मुरैना। ये बहुत महत्वपूर्ण फैक्टर, सरसों और दूध के उत्पादन में अव्वल माना जाता है। इसे शहद जिला के नाम से भी जाना जाता है, महत्वपूर्ण है। मुरैना में शहद का भी उत्पादन काफ़ी मात्रा में होता है, इस कारण से मुरैना का एक दूसरा उपनाम कह सकते हैं शहद जिला के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो आगे देखेंगे दोस्तों, अगला फैक्ट यहाँ पास देखेंगे जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ देखेंगे बनमौर का नाम आ रहा है। बनमौर के बारे में आपको पता ही होगा, बहुत महत्वपूर्ण यहाँ फैक्ट जुड़ा हुआ है। देखेंगे बनमौर मुरैना का प्रसिद्ध औद्योगिक केंद्र है। जैसे आपको पता होगा दोस्तों कि धार में पीथमपुर एक प्रसिद्ध औद्योगिक केंद्र है। इसी प्रकार यदि कहा जाए कि मंडीदीप में रायसेन आता है, इंदौर में महू आता है, इसी प्रकार यदि कहा जाए तो मुरैना में बनमौर जो है तो एक प्रसिद्ध औद्योगिक स्थल है।
दो देखेंगे यहाँ पास एक महत्वपूर्ण बात यहाँ बताई जा रही है कि उन्नीस सौ बाईस तेईस में पहली सीमेंट फैक्ट्री एसीसी द्वारा स्थापित किया गया था। ध्यान रखेंगे, एसीसी कंपनी के द्वारा उन्नीस सौ बाईस तेईस में पहली सीमेंट की फैक्ट्री स्थापित की गई थी। मतलब मध्य प्रदेश की पहली सीमेंट फैक्ट्री कौन थी? एसीसी द्वारा उन्नीस सौ बाईस तेईस में स्थापित किया गया था बानमौर मुरैना में। तो आगे महत्वपूर्ण देखेंगे मथुरा रिफाइनरी की तरह, ध्यान देंगे दोस्तों, जैसे मथुरा में रिफाइनरी, ऑयल रिफाइनरी है, याद रखेंगे मथुरा में रिफाइनरी की तरह जो है तो पेट्रोकेमिकल कारखाने की स्थापना बानमौर में किया गया है। मुरैना के बानमौर में पेट्रोकेमिकल कारखाने की स्थापना की गई है। ये भी एक महत्वपूर्ण औद्योगिक इकाई है दोस्तों, क्योंकि बानमौर जो है तो मुरैना का सबसे बड़ा औद्योगिक स्थल ही है। आगे देखेंगे अगला फैक्ट है बानमौर में कत्था बनाने का कारखाना भी है, बहुत महत्वपूर्ण है। कत्था बनाने का कारखाना कहाँ है? बानमौर में। ठीक है दोस्तों, तो ऐसे एक एक करके सभी फैक्ट देखेंगे, सारे सारे फैक्ट बहुत ही महत्वपूर्ण है और परीक्षा उपयोगी हैं दोस्तों। एक क्रम से पढ़ेंगे और सारी चीज़ों को सुनेंगे तो मैं विश्वास दिलाता हूं आपको कि यहाँ से एक भी क्वेश्चन आपसे छूटने वाले नहीं हैं। और जबकि मैं संपूर्ण बावन जिलों को पढ़ाऊंगा तो एक एक करके सारे फैक्ट आपको आपके पास आ जाएंगे। और मध्य प्रदेश के किसी भी एग्जाम्स में, चाहे MPSI हो, पटवारी हो, MP POLICE हो या कोई भी परीक्षा हो, उसमें आप मध्य प्रदेश की तरफ से अच्छा जो है तो अंक अर्जित करेंगे। तो आगे चलते हैं दोस्तों, आगे देखेंगे बानमौर में कत्था बनाने का कारखाना तो हो गया। आगे देखेंगे मुरैना में चंबल नदी पर चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य अवस्थित है। यहाँ डॉल्फिनों का संरक्षण भी किया जा रहा है, महत्वपूर्ण है दोस्तों, डॉल्फिन प्रोटेक्शन किया जा रहा है यहाँ पास। तो आपको पता ही है, जैसा कि मध्य प्रदेश में आपने पढ़ा ही होगा, जब अभ्यारण्य पढ़ा होगा तो मध्य प्रदेश में तीन घड़ियाल अभ्यारण्य हैं जो कि तीनों ही नदियों के नाम पर आधारित हैं। मुरैना में चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य है, इसी प्रकार शहडोल में कहा जाए तो सोन घड़ियाल अभ्यारण्य है और इसी प्रकार छतरपुर में केन घड़ियाल अभ्यारण्य है। तो दोस्तों कहा जाए तो मुरैना में कौन सा अभ्यारण्य है? चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य है, जो कि अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है, इसको ध्यान रखेंगे। और यहाँ डॉल्फिन का संरक्षण भी किया जा रहा है। आगे देखेंगे अगला फैक्ट है दोस्तों, मुरैना बीहड़ की समस्या से मध्य प्रदेश का सर्वाधिक प्रभावित जिला है। दोस्तों आपको पता है कि चंबल का तराई क्षेत्र है और चंबल नदी मिट्टी का कटाव करके सर्वाधिक मुरैना जिला से मिट्टी कटाव करके आगे जो है तो बीहड़ या खड्ड का निर्माण करती है। तो सॉइल इरोजन, इसे दोस्तों मृदा कटाव भी कहते हैं, बीहड़ की समस्या भी कहते हैं या इसको सॉइल इरोजन भी कह सकते हैं। तो सॉइल इरोजन से सर्वाधिक प्रभावित जिला मध्य प्रदेश का मुरैना जिला है और सर्वाधिक प्रभावित करने वाली जिला नदी कौन है, या कह सकते हैं कि मृदा का अपरदन करने वाली सर्वाधिक बड़ी नदी कौन सी है, तो चंबल नदी है। तो दोस्तों याद रखेंगे कि मुरैना जो है तो चंबल की बीहड़ समस्या से सर्वाधिक प्रभावित जिला है। आगे देखेंगे अगला फैक्ट है, यहाँ से चंबल, कुंवारी, आसन, सीप व सांक नदियाँ बहती हैं। इस जिले में कछारी मिट्टी का विस्तार है। दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि यहाँ से हमने आपको बताया ही है कि कई नदियाँ यहाँ बहती हैं।
जिनमें से सबसे प्रसिद्ध नदी है चंबल, फिर कुंवारी, आसन, सीप व सांक नदियाँ प्रसिद्ध नदियाँ हैं। तो चूँकि सर्वाधिक यहाँ नदियाँ बहती हैं और नदी का तराई क्षेत्र है, इसलिए यहाँ पास कछारी मिट्टी पाई जाती है, यहाँ जलोढ़ मृदा का क्षेत्र पाया जाता है दोस्तों। तो आगे देखेंगे जो कि सर्वाधिक उपजाऊ मिट्टी होती है, सर्वाधिक पोषक तत्व पाए जाते हैं, तो बहुत सारे फैक्ट यहाँ जुड़े हुए हैं। आगे देखेंगे यहाँ सांक नदी पर जहांगीर ने नूराबाद पुल का निर्माण करवाया था, महत्वपूर्ण है क्योंकि आपको पता ही है कि जहांगीर की बेगम का नाम था नूर जहां। नूर जहां की याद में जहांगीर ने नूराबाद पुल का निर्माण कराया था। किस नदी में दोस्तों? यहाँ याद रखेंगे सांक नदी पर जहांगीर ने नूराबाद पुल का निर्माण कराया था। बहुत महत्वपूर्ण फैक्ट है, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि नूराबाद पुल कहाँ है या किसने निर्माण करवाया था या किस नदी पर अवस्थित है, तो बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों। आगे चलते हैं, अगला यहाँ देखेंगे, अगला फैक्ट है देश का पहला शहीद मंदिर। बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण दोस्तों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। देखेंगे जैसा कि आपने सुना ही होगा, देश का पहला शहीद मंदिर राम प्रसाद बिस्मिल की याद में बनाया गया है। याद रखेंगे देश में ये पहला पहला मंदिर है कह सकते हैं जिसमें राम प्रसाद बिस्मिल की याद में मंदिर बनाया गया है, तो ये पहला देश का शहीद मंदिर है। आगे देखेंगे मुरैना के पोरसा गांव में नागा जी का मेला लगता है। जब आपने मेला पढ़ा होगा तो नागा जी का संत नागा जी थे, इनके नाम पर जो है तो मुरैना के पोरसा नामक शहर पर जगह पर नागा जी का मेला लगता है, संत ना, नागा जी का मेला लगता है। तो इस प्रकार से इन फैक्टों को देखते चलेंगे। आगे देखेंगे अगला फैक्ट यहाँ पास देखेंगे मुरैना में गोल्डन ट्रायंगल मंदिर के अंतर्गत देखेंगे दोस्तों, यहाँ पास तीन मंदिरें बहुत प्रसिद्ध मंदिरें हैं जो कि यहाँ तीन कोण बनाती हैं, कह सकते हैं ऐसे, तो इसको कहते हैं गोल्डन ट्रायंगल कहते हैं। तो मुरैना में गोल्डन ट्रायंगल मंदिर के अंतर्गत देखा जाए तो पदावली, मीतावली व बटेश्वर मंदिर का समूह स्थित है। यदि पूछा जाए कि गोल्डन ट्रायंगल के अंतर्गत किन मंदिरों का नाम आता है तो कौन कौन सी हैं? पदावली, मीतावली और बटेश्वर मंदिर है दोस्तों। तो इस प्रकार से आप देखेंगे कि ये गोल्डन ट्रायंगल के अंतर्गत तीन मंदिरें आती हैं, पदावली, मीतावली और बटेश्वर मंदिर। ठीक है, आगे चलेंगे, यहाँ देखेंगे सिहोनिया ग्यारहवीं शताब्दी में कछवाहा वंश की राजधानी रहा है। देखेंगे मुरैना में सिहोनिया नामक प्लेस है, ये जो है तो कछवाहा वंश की ग्यारहवीं शताब्दी में राजधानी था। ठीक है, यहाँ से देखा जाए तो सास बहू या सहस्त्रबाहु अभिलेख मिला है। ध्यान देंगे दोस्तों, यहाँ एक बहुत महत्वपूर्ण बात है, याद दिला रहा हूँ मैं आपको, सास बहू का यहाँ अभिलेख मिला है, जबकि आपने सुना होगा कि ग्वालियर में सास बहू का मंदिर है। तो सास बहू का मंदिर ग्वालियर में है और सास बहू का या सहस्त्रबाहु अभिलेख कहाँ है? आपके सिहोनिया मुरैना में है। तो याद रखेंगे दोस्तों, ये फैक्ट आप यहाँ कंफ्यूज नहीं होंगे। सास बहू का जो अभिलेख है मुरैना में मिला है और सास बहू के मंदिर जो है तो ग्वालियर में है। आगे देखेंगे अगला फैक्ट है, मुरैना के सिहोनिया में कन ककनमठा मंदिर जो कि शिव को समर्पित है, शिव मंदिर है। यहाँ कछवाहा वंश के राजा कीर्तिराज ने बनवाया था, महत्वपूर्ण है। मुरैना के सिहोनिया में ही ककनमठा मंदिर है जो कि शिव को समर्पित मंदिर है और कछवाहा वंश के शासक कीर्तिराज ने बनवाया था, जो कि महत्वपूर्ण है, कीर्तिराज ने बनवाया था। ठीक है, आगे देखेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने मैप को भी यहाँ पर रखा है और यहाँ मैप देख सकते हैं, ये श्योपुर हो गया आपका, ये मुरैना हो गया, ये भिंड हो गया। दोस्तों यहाँ फैक्ट में आप देख सकते हैं कि जो मुरैना है, मुरैना श्योपुर की सीमा को संपर्क रखता है, ग्वालियर से संपर्क रखता है, यहाँ पर कहा जाए तो भिंड से संपर्क रखता है। अतः मध्य प्रदेश के तीन जिले कौन कौन से, श्योपुर, ग्वालियर और भिंड मुरैना जिला को स्पर्श करते हैं। और बाकी ऊपर देखेंगे, उत्तर की ओर यहाँ देखेंगे तो यहाँ मुरैना एक ऐसा जिला है जो राजस्थान और उत्तर प्रदेश की सीमा को स्पर्श करता है। ठीक है दोस्तों, तो यहीं पास राजस्थान की सीमा खत्म होती है और कहें तो यहीं पास जो है तो उत्तर प्रदेश की सीमा शुरू होती है, ऐसे कह सकते हैं। आगे देखेंगे, ये मैप के माध्यम से हमने देखा है। आगे कुछ अभी और फैक्ट बचे हुए दोस्तों, तो एक एक करके सभी फैक्ट्स को देखेंगे जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है और परीक्षा उपयोगी हैं। देखेंगे पहाड़गढ़, इसके देखेंगे इसके नगर के निकट पहाड़ों में प्रागैतिहासिक काल की छियासी गुफाओं की विस्तृत श्रृंखला मिली है। दोस्तों देखेंगे प्रागैतिहासिक काल की बात किया जा रहा है। जैसा कि आपको पता होगा कि मानव सभ्यता को तीन भागों में विभाजित किया गया, प्रागैतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल। तो जो प्रागैतिहासिक काल है, मानव का प्रारंभिक जीवन हुआ करता था। प्रागैतिहासिक काल जब मनुष्य असभ्य और बर्बर हुआ करता था, घुमंतु हुआ करता था, तो एक ऐसा समय था कि मनुष्य जो है तो आवास में रहना नहीं जानता था, आवास बनाना भी नहीं जानता है, लेकिन धीरे धीरे क्या करता, गुफा और कंदराओं में रहना सीख जाता है। तो यहाँ पास देखेंगे पहाड़गढ़ में, मुरैना के पहाड़गढ़ में प्रागैतिहासिक कालीन छियासी गुफाओं का श्रृंखला यहाँ मिला है, जो कि अपने आप में बहुत बड़ा है, बहुत बड़ी गुफाओं का समूह यहाँ मिला है। आगे देखेंगे दोस्तों, अगला फैक्ट यहाँ आसन नदी के तट पर लिखीराज की गुफा प्रसिद्ध है। आख आसन नदी देखें बहुत फेमस है, यहाँ पास देखेंगे। और लिखीराज की गुफाएं कई बार पेपर में पूछा भी जा चुका है कि लिखीराज की गुफाएं कहाँ पर हैं, तो लिखीराज की गुफाएं मुरैना जिला में है और आसन नदी के किनारे हैं ये गुफाएं। ठीक है दोस्तों, आगे देखेंगे पौराणिक मान्यता के अनुसार आसन नदी के किनारे कुंतवर गांव महाभारतकालीन है। इस नदी में कुंती ने कर्ण को प्रवाहित किया है। बहुत ही महत्वपूर्ण यहाँ फैक्ट मिला है दोस्तों। आपको बता दें, जैसा कि आपको पता है महाभारत में, महाभारत काल में यदि बात किया जाए तो ये महाभारत कालीन कुंतवार गांव जो है तो मुरैना में है। आपको पता ही होगा कि लोको अपवाद के कारण, जैसे सूर्य की उपासना के वजह से कुंती को प्रथम पुत्र की प्राप्त हुई थी, चूँकि वो कुमारी थी इस वजह से और समाज इसको स्वीकार ना करता, अतः उन्होंने कर्ण को नदी में प्रवाहित किया था। तो सबसे महत्वपूर्ण बात यह होती है कि कर्ण को किस नदी में प्रवाहित किया था माता कुंती ने, तो यहाँ देखेंगे आसन नदी के किनारे कुंतवार गाँव में, क्या आसन नदी के किनारे आसन नदी में प्रवाहित किया था। और यहीं जो है तो कर्ण को प्रवाहित किया गया था नदी में। तो महत्वपूर्ण है ये कुंतवार जो गांव है महाभारत कालीन है, ये मुरैना जिला से संबंधित है। तो याद रखेंगे दोस्तों, पूछा भी जा सकता है कि किस नदी में प्रवाहित किया गया था और ये कुंतवार गांव जो है तो किस काल से संबंधित है, तो महाभारत काल से संबंधित है, याद रखेंगे। आगे देखेंगे मुरैना में गोना बेगम का मकबरा या महल स्थित है, नूराबाद में अठारहवीं शताब्दी में निर्मित किया गया था। इसको कहाँ है दोस्तों, देखेंगे नूराबाद में। याद रखेंगे कि एक बेगम थी जिनका नाम था गोना बेगम, इनका मकबरा है नूराबाद में, जो कि अठारहवीं शताब्दी में इसको निर्मित किया गया था मुरैना जिला में। तो गोना बेगम का मकबरा भी काफ़ी फेमस है और पूछा भी जाता है, तो याद रखेंगे कि गोना बेगम का मकबरा या महल कहाँ पास है, नूराबाद में मुरैना में है। आगे देखेंगे अगला फैक्ट यहाँ पास देखेंगे दोस्तों, अगला फैक्ट है सिहोनिया का जैन मंदिर, सबलगढ़ का, यहाँ देखें सिहोनिया का जैन मंदिर बहुत फेमस है। सबलगढ़ का किला अक्सर पूछा ही जाता है, जो कि सोलहवीं शताब्दी में गुर्जर सरदार सबला के द्वारा बना गया, बनवाया गया था। ध्यान रखेंगे जो सबलगढ़ का किला है दोस्तों ये सोलहवीं शताब्दी का है, गुर्जर सरदार सबला के द्वारा बनवाया गया था। फिर कुंतवर हरसिद्ध मंदिर यहाँ है, कुंतवर का हरसिद्ध मंदिर। फिर देखेंगे बटेश्वर के प्राचीन मंदिर, पहाड़गंज के शैलाश्रय प्रमुख दर्शनीय है। तो बहुत सारी चीज़ें यहाँ देखेंगे, घूमने लायक भी है। यहाँ यह कह सकते हैं दर्शनीय या पर्यटन स्थल के रूप में भी कहा जा सकता है कि यहाँ क्या क्या है। सिहोनिया का जैन मंदिर है, सबलगढ़ का किला है जो कि सोलहवीं शताब्दी में बनाया गया था गुर्जर राजा सबला के द्वारा। कुंतवार हरसिद्ध मंदिर है, बटेश्वर का प्राचीन मंदिर है और पहाड़गंज के शैलाश्रय प्रमुख दर्शनीय है। तो दोस्तों ये रहा आपका मुरैना जिला, यहाँ इसके फैक्ट के बारे में हमने देखा है और एक एक करके अभी सभी जिलों को हम ऐसे पढ़ते चलेंगे सारे फैक्ट्स को। दोस्तों इससे बाहर कोई फैक्ट नहीं छूट रहा है। यदि आपने इतना पढ़ लिया है तो मान लो आप एक भी क्वेश्चन मिस नहीं कर रहे हैं, किसी प्रकार से आप एक भी क्वेश्चन मिस नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों आज की क्लास में इतना ही, मिलेंगे अगली क्लास में। गुड डे, धन्यवाद, मुस्कुराते रहिए।